Hello and welcome to Knowledge Zone channel. आज 26 ऑफ दिसंबर के दिन हम PIB के इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। लेक्चर पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज़ है भारत स्किल्स के बारे में। देखिए, जो भी हमारे देश के आईटीआई के स्टूडेंट्स हैं उनको एक तरह से यहाँ पर डिजिटल कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें कि 3000 आईटीआई को यहाँ पर एक तरह से बेनिफिट पहुँचाया जाएगा, जिसके अंदर यहाँ पर वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको ये बेनिफिट प्रोवाइड की जाएगी। तो ये जो बेनिफिट है वो किस तरह से प्रोवाइड की जाएगी, तो यहाँ पर देखिए डिजिटाइज्ड ई लर्निंग मॉड्यूल का सहारा लिया जाएगा थ्रू भारत स्किल पोर्टल। तो यहाँ पर ये जो प्रो ये जो पोर्टल प्रोवाइड किया गया है वो किया गया है डायरेक्टरेट जनरल ऑफ ट्रेनिंग के द्वारा, जिन्होंने माइक्रोसॉफ्ट और नैसकॉम फाउंडेशन के साथ मिल करके ये डिजिटल कंटेंट प्रोवाइड किया है आईटीआई के स्टूडेंट्स को। देखिए, यहाँ पर जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है वो उसका नाम है भारत स्किल, जो कि यहाँ पर जस्ट लाइक एक सेंट्रल रिपोजिटरी फॉर स्किल्स के तौर पे काम करती है। देख, यहाँ पर जो भी ट्रेनीज या ट्रेनर होंगे उनको एक तरह से ईजिली एक्सेस मिल सकेगा जो भी अपडेटेड करिकुलम्स हैं और कोर्स कंटेंट है। तो यहाँ पर जो क्राफ्टमैनशिप ट्रेनिंग स्कीम है इसके अंडर यहाँ पर आईटीआई इकोसिस्टम एक तरह से प्रोवाइड की जाएगी इन ट्रेनीज और ट्रेनर्स को। इसके अलावा यहाँ पर question banks, mock paper test, learning videos, तो इन सारे मीडियम के थ्रू उनको एक तरह से ट्रेन किया जाएगा ताकि वो क्लासरूम जाए बिना ही किसी भी समय जब चाहें अपने घर पर बैठ के इस तरह की एजुकेशन को गेन कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो प्लेटफॉर्म है इसके अंदर जो भी ट्रेनीज या ट्रेनर्स होंगे उनको यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 है उसकी स्किल को सिखाया जाएगा। यानी कि अभी जो इंडस्ट्री की डिमांड क्या है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स और टीचर होंगे उनको एक तरह से ट्रेन किया जाएगा और उनको उस रूप में ढाला जाएगा जो हमारे आज की इंडस्ट्री की डिमांड है। तो इस तरह से उनको यहाँ पर काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रही है भारत स्किल। अगली न्यूज़ है डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म्स और मोबाइल ऐप्स के बारे में। तो यहाँ पर आरबीआई ने चेतावनी दी है कि जो लेंडिंग एक्टिविटी होती है वो यहाँ पर सिर्फ की जाएगी बैंक और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज जो कि आरबीआई के अंडर रजिस्टर होंगी उनके थ्रू। इसके अलावा अदर एंटिटीज जिसको कि रेगुलेट किया था स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अंडर स्टैट्यूटरी प्रोविजन, तो वो सिर्फ इस तरह की legitimate public lending activities perform कर सकते हैं। तो यहाँ पर आरबीआई ने कहा है कि जो भी पब्लिक है वो यहाँ पर उनको सावधान रहने की ज़रूरत है कि वो इस तरह की एक्टिविटीज़ के चंगुल में ना फंसे और वो जो भी कंपनी या फर्म्स उनको लोन ऑफर कर रही है कि वो उनको वो ऑनलाइन लोन प्रोवाइड कर देगी मोबाइल ऐप्स के थ्रू, तो उनको पहले उस कंपनी को चेक करना होगा, वेरीफाई करना होगा कि वो कंपनी जेन्युइन है भी या नहीं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि अगर वो उनसे कहता है कोई भी कंपनी कि अपनी जो केवाईसी डॉक्यूमेंट है उसकी कॉपीज़ को हमारे साथ शेयर कीजिए, तो आपको उस अनआइडेंटिफाइड पर्सन या अनवेरीफाइड ऐप्स को अपनी केवाईसी डॉक्यूमेंट की कॉपी शेयर नहीं करनी है। इसके अलावा उनके अगेंस्ट में एक रिपोर्ट आपको फाइल करनी होगी जो कि इस तरह की ऐप्स से आपको अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करने को कहता है। तो ये कंप्लेन जो है वो ऑनलाइन कंप्लेन की जा सकती है जो भी कंसर्न्ड लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी है उनको। तो यहाँ पर रिपोर्ट में कहा गया है कि इंडिविजुअल या स्मॉल बिजनेसेस जो हैं वो इस तरह के अनऑथराइज्ड डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म के बहकावे में आ जाते हैं और यहाँ पर अगर उनको प्रॉमिस की जाती है कि वो उनको ईजिली और हेजल फ्री लोन दिला सकती है तो वो अपनी जो भी डिटेल्स है वो उनके साथ शेयर कर देते हैं। तो यहाँ पर रिपोर्ट में ये भी मेंशन किया गया है कि काफ़ी बार देखा गया है कि जो बोरोवर होते हैं उनसे ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया जाता है। इसके अलावा कुछ हिडन चार्जेस भी होते हैं जो उनसे डिमांड की जाती है। इसके अलावा जो भी अनएक्सेप्टेबल और हाई हैंडेड रिकवरी मेथड है उसका भी यहाँ पर यूज़ किया जाता है और जो एग्रीमेंट है उसका मिसयूज़ किया जाता है ताकि जो भी बोरोवर हैं उनके मोबाइल फ़ोन से डेटा को एक्सेस किया जा सके। तो रिजर्व बैंक ने यहाँ पर कहा है कि जो भी जो भी डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म है जिनका यूज़ किया जाता है इस तरह के बैंक्स और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा, तो उनको यहाँ पर उनका नेम डिस्क्लोज करना होगा अपने कस्टमर्स को, ताकि उनका नेम और एड्रेस यहाँ पर जो अगर वो रिजर्व बैंक के साथ अगर रजिस्टर्ड हैं तो यहाँ पर उनको एक्सेस किया जा सकता है और उनके अगेंस्ट में कंप्लेन फाइल की जा सकती है। अगर ये एंटिटीज आरबीआई के थ्रू रेगुलेट होती है तो, तो फिर ईजिली उनको एक्सेस किया जा सकता है। अगली न्यूज़ है 40 डेज ओवरसीज कोचिंग कैंप के बारे में। देखिए यहाँ पर Government of India ने टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के अंतर्गत यहाँ पर 40 डेज की ट्रेनिंग कैंप सैंक्शन की है रेसलर विनेश फोगाट को, जहाँ पर वो अपने पर्सनल कोच और उनकी जो स्पैरिंग पार्टनर हैं प्रियंका फोगाट और उनके फिजियोथेरेपिस्ट पूर्णिमा रमन जी के साथ यहाँ पर उनको इस तरह की ट्रेनिंग कैंप की फैसिलिटी प्रोवाइड की है। तो यहाँ पर ये कैंप जो है वो 28 ऑफ दिसंबर 2020 से जनवरी 24 2021 तक होगा at Vasas sport club Budapest Hungary के अंदर। और यहाँ पर फ्रॉम जनवरी 24 टू फेब फाइव जो ट्रेनिंग होगी वो होगी ओलंपिक ट्रेनिंग सेंटर पोलैंड के अंदर। देखिए फोगाट जी जो है वो टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम के की एक पार्ट है। तो यहाँ पर जो ट्रेनिंग कैंप प्लान किया गया है फोगाट के पर्सनल कोच वुलर एकोस के द्वारा, तो इसमें कहा जा रहा है कि ये कैंप जो है वो एक तरह की अपॉर्चुनिटी देगा कि यहाँ पर जो भी यूरोपियन रेसलर हैं जो विनेश फोगाट की इक्वल वेट कैटेगरी में आते हैं, तो उनके साथ वहां पर उनको दो दो हाथ करने का मौका मिलेगा और यहाँ पर टेक्निकल और टैक्टिकल एस्पेक्ट को समझने का मौका मिलेगा। देखिए फोगाट जो है वो काफ़ी ज़्यादा उत्साहित हैं इस कैंप को लेकर के। उनका कहना है कि एज ए रेसलर जो है उनको अपना लेवल जानने की ज़रूरत है और यहाँ पर जो भी गुड रेसलर होंगे उनके साथ यहाँ पर अगर वो दो दो हाथ करती हैं तो उनको पता चलेगा कि वो अभी कहाँ स्टैंड करती हैं। इसके अलावा फोगाट जो हैं वो पहले ही क्वालिफाई कर चुकी हैं टोक्यो ओलंपिक के लिए, जो कि जुलाई से अगस्त 2020 के बीच में होगा। जो तिरपन के जी की वेट की वुमेन है उनके बीच में, तो यहाँ पर उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था 2019 वर्ल्ड चैंपियनशिप के अंदर। देखिए फोगाट जो है वो national camp for women wrestler का भी पार्ट रह चुकी हैं, जो कि कमेंस किया गया था लखनऊ के अंदर फ्रॉम अक्टूबर 2020। उनकी जो लास्ट कंपेटिटिव अपीयरेंस थी वो कोरोना वायरस लॉकडाउन से पहले थी इन एशियन सीनियर चैंपियनशिप, जो कि दिल्ली के अंदर हुई थी फरवरी में, तो जहां पर उन्होंने एक ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था। अगली न्यूज़ है नेशनल जल जीवन मिशन के बारे में। देखिए नेशनल जल जीवन मिशन के अंतर्गत यहाँ पर इनोवेशन चैलेंज को लॉन्च किया गया है, जहां पर पार्टनरशिप की गई है department of promotion of industry और इंटरनल ट्रेड के साथ। देखिए इसका मकसद क्या है, यहाँ पर एक तरह से वाटर टेस्टिंग करनी है, तो उसके लिए यहाँ पर एक पोर्टेबल डिवाइस को डेवलप किया जाएगा इस मिशन के अंदर। तो मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो यहाँ पर है कि किस तरह से इनोवेशन को लेके आया जा सके, इसके अलावा मॉड्यूलर और कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन को डेवलप किया जा सके पोर्टेबल डिवाइसेस के लिए, ताकि यहाँ पर जो भी हाउस होल्ड लेवल पे ड्रिंकिंग वाटर क्वालिटी है उसको टेस्ट किया जा सके और इसको ईजिली और एक्यूरेटली टेस्ट किया जा सके। ये इसकी जो ऑब्जेक्टिव है इसके अंदर आती है। तो यहाँ पर जो वाटर क्वालिटी टेस्टिंग है वो one of the priority area है अंडर जल जीवन मिशन के अंतर्गत, जो कि एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है यूनियन गवर्नमेंट की। देखिए एम जो है इनोवेशन चैलेंज का वो है कि किस तरह से जो वाटर सोर्सेज हैं उनको टेस्ट किया गया है वेरियस लोकेशन पर, डिफरेंट लेवल पर, वो इंश्योर करना है ताकि जो पॉलिसी फार्मर्स हैं उनको यहाँ पर हेल्प किया जा सके टू डिजाइन प्रोग्राम्स जो कि एड्रेस करेगा वाटर कॉन्टेमिनेशन इश्यूज को, यानी कि अगर कहीं भी वाटर में इस तरह की कॉन्टेमिनेशन पाई जाती है तो इस प्रोग्राम के अंदर इसको एड्रेस किया जाएगा। देखिए ये जो अनाउंसमेंट जब से हुई है जल जीवन मिशन की, तब से लेकर के अभी तक ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर तक 2.90 करोड़ हाउस होल्ड है जहां पर कि टैप वाटर की फैसिलिटी प्रोवाइड कर दी गई है और यहां पर जो कनेक्शन है वो प्रोवाइड किया गया है। इसके अलावा जो टैप वाटर सप्लाई थी वो थी 3.23 करोड़ इन अगस्त 2019, जो कि बढ़कर 6.13 करोड़ हो गई, यानी कि thirty two percent of rural household of the country. तो यहाँ पर फर्दर जो भी हाउस होल्ड हैं, 20 डिस्ट्रिक्ट, 425 ब्लॉक और चौंतीस हजार ग्राम पंचायत और चौंसठ हजार विलेज के अंदर, तो यहाँ पर उनको टैप वाटर कनेक्शन की एक्सेस प्रोवाइड की जा चुकी है। देखिए चैलेंजेस क्या है, यहाँ पर चैलेंजेस है कि, कि किस तरह से जो इशू है उसको एड्रेस किया जा सके इनोवेटिव, मॉड्यूलर और कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में। देखिए ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई जो है रूरल एरिया में वो ग्राउंड वाटर से 80% और सरफेस वाटर से 20% यहाँ पर मुहैया की जाती है। लेकिन क्या हो रहा है कि जो ग्राउंड वाटर लेवल है वो काफ़ी तेज़ी से डिप्लीट कर रहा है, स्पेशली अगर बात की जाए एरिड और सेमी एरिड रीजन की, तो यहाँ पर जो यूज़ है सरफेस वाटर का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके वजह से जो ग्राउंड वाटर है और surface water based rural drinking water supply system है तो उसको यहाँ पर कॉन्टामिनेट होने से बचाना है, उसको इंश्योर करना है और यहाँ पर जो पोर्टेबल वाटर है उसको एक तरह से प्रोवाइड करना है वहाँ के लोगों को। तो यहाँ पर जो uniform drinking water quality protocol 2019 है, इसमें स्पेसिफाइड किया गया है कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स को जो कि मेंशन करती है, जो कि यहाँ पर मॉनिटर करती है किस तरह से पोर्टेबिलिटी ऑफ ड्रिंकिंग वाटर जो है उसको एश्योर किया जाए एज पर बीस I S ten thousand five hundred two is to two thousand twelve और जो भी सब्सिक्वेंट अमेंडमेंट है उसके अंदर। देखिए जल जीवन मिशन जो है उसको इंप्लीमेंट किया गया है in partnership with the state to enable every rural home to have tap water connection by 2024, यानी कि इस मिशन के अंडर जो भी हाउस होल्ड हैं, रूरल हाउस होल्ड हैं, उनको वाटर, टैप वाटर कनेक्शन उनको 2024 तक प्रोवाइड करना है। तो जो एम है इस मिशन का वो है कि एवरी रूरल हाउस होल्ड उनको यहाँ पर स्वच्छ पीने का पानी एडिक्वेट क्वांटिटी में और प्रिस्क्राइब्ड क्वालिटी के अंदर रेगुलर और लॉन्ग टर्म बेसिस पे प्रोवाइड करना इसका मकसद है। तो यहाँ पर नेशनल जल जीवन मिशन इनवाइट करता है एप्लीकेंट्स को कि वो इस तरह की इनोवेशन चैलेंज को एक्सेप्ट करें और पोर्टेबल डिवाइसेस को यहाँ पर डेवलप करें ताकि जो वाटर टेस्टिंग है वो ईजिली प्रोवाइड की जा सके अगली न्यूज़ है implementation strategies of Sugamya Bharat Abhiyan के बारे में। देखिए, जो sixth India international science festival है वो बेस्ड था science for self reliant India and global welfare के थीम पे। तो यहाँ पर रिजीलियंस, एडेप्टेबिलिटी और को एग्जिस्टेंस के बारे में कहा गया कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है दिव्यांगजन को मेन स्ट्रीमिंग में लाने के लिए और उनके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए, ताकि उनका इक्विटेबल इंक्लूसिव ग्रोथ हो सके। तो यहाँ पर कई सारे इनिशिएटिव लिए जा चुके हैं Government of India के थ्रू, जिसमें कि research and development programme of department of science and technology भी एक है। तो यहाँ पर ज़रूरत है कि किस तरह से जो पेस है रिसर्च एंड डेवलपमेंट की उसको एक्सिलरेट किया जा सके असिस्टिव टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। तो यहाँ पर जो सेकंड एडिशन थी conclave on assistive technology and दिव्यांगजन, उसको हेल्ड किया गया with the theme of empowering Divyangjan through science, technology and innovation for self reliance के अंदर। देखिए, जो कॉन्क्लेव है इसके अंदर कई सारे स्टेक होल्डर जो थे वो साथ में आए, जैसे कि researcher, scientist, engineers, clinician, government and non governmental organisation along with दिव्यांगजन और उनके जो केयर गिवर हैं। तो उनके आने का मकसद ये था कि जो भी अनमेट चैलेंजेस हैं in building a self reliant assistive technology ecosystem in India, उसको एड्रेस किया जा सके। इसके अलावा इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया union minister for social justice and empowerment के द्वारा। तो यहाँ पर जो टू डे डेलिब्रेशन थी उसने एक कॉमन प्लेटफॉर्म प्रोवाइड की, ना सिर्फ इसलिए कि यहाँ पर जो भी सॉल्यूशन है उसको डिस्कस किया जा सके, बल्कि जो भी एग्जिस्टिंग प्रॉब्लम है रिसर्च एंड डेवलपमेंट को लेकर के, ताकि एक रिजीलियंस को बिल्ड किया जा सके दिव्यांगजन, दिव्यांगजन को के लिए, उसको भी यहाँ पर एक तरह से एड्रेस करना था। देखिए, यहाँ पर मोर देन 200 पार्टिसिपेंट ने यहाँ पर एक तरह से ये, इस इनिशिएटिव के अंदर हिस्सा लिया, जिसमें कि रिसर्चर, साइंटिस्ट और टेक्नोलॉजिस्ट, इसके अलावा गवर्नमेंट और एनजीओ शामिल थे, जिन्होंने यहाँ पर जो दिव्यांगजन के जो अनमेट नीड है उनको एक तरह से एड्रेस करने की कोशिश की, ताकि यहाँ पर इनोवेटिव अप्रोच को लेके आया जा सके इनकी इस समस्या को दूर करने के लिए। देखिए, जो ग्लोबल पर्सपेक्टिव है वो यहाँ पर एक तरह से रास्तों को खोलता है कि किस तरह से जो दिव्यांगजन है उनको रिकॉग्निशन मिल सके और उनको as a, as an active contributing member of society के तौर पर यहाँ पर ट्रीट किया जा सके और उनके साथ किसी भी तरह की डिस्क्रिमिनेशन को से दूर रखा जा सके और जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है 2030 एजेंडा, उसको यहाँ पर एक तरह से परटेन किया जा सके। तो ये थी आज की सारी news. Thank you, thank you very much for discussion.